नमस्ते आप यूपी का हाल चाल जानने की यात्रा देख रहे हैं हम अलीगर्ड जिले में हैं ये बीरपुरा गाओं हैं और विधान सभा बरॉली है आप कहेंगे ये तो बड़े नीरस किस्म के ब्योरे हैं थोड़ा दिल्चस्प बनाते हैं दिल्चस्प ये है कि दावर नेता इसी बरॉली विधान सभा में एक दूसरे से जूचते हैं इन नेताओं के नाम हैं दल्वीर सिंग और जैवीर सिंग अब और दिल्चस्प बनाते हैं कि पहले ये नेता कभी कॉंग्रेस में थे कभी लोगदल में थे कभी बसपा में थे एक दूसरे से जूच मसला यह कि अब यह दोनों नेता भाजपा में हैं दल्वीर सिंग 2017 के विधानसवा चुनाओं से पहले भाजपा में आए और विधायक और मंत्री हैं उम्र खूब हो गई है तबियत उनकी खराब रहती है तो अब उनके परिवार के लोग दावा ठोक रहें इस भरवली सीट जैवीर सिंग बस्पा के दौरान दो दफा विधायक रहे 2002 से साथ और साथ से बारा में मंत्री भी रहे उसके बाद वो बस्पा में उनका रसूख बढ़ गया तो 2014 में उन्होंने अपने लड़के को यहां अलीगर से लोकसभा का चुनाओं लड़ाया वो नहीं जीत पाए और 19 में उसी लड़के ने कॉंगरिस के टिकट पर चुनाओं लड़ा अब विधायक जी कहते हैं कि हमारा उस लड़के से राजनेतिक संबंद नहीं है आपने गौर किया होगा मैं चुनाओं जितवाया था 12 तक और बोला है विधायक जी कि फिर वो MLC हो गए थे और यह व बरॉली है वो दलवीर और जैवीर की लड़ाई के लिए मशूर है हाला कि दूसरे लोग भी दावा ठोक रहे हैं कोई बसपा से कोई भाश्पा में ही किसाब इंदों में हमारी बारी लग जाए तो वो जो वाल पेंटिंग की अगर आपको पूरी सोशालजी समझनी है तब दलवीर सिंहों जी तो मंत्री हैं और यह जो गाओं यह आप चार दफा की सांसत आरे और इसी गाओं के हमारे शुबम है उन्होंने हमें मैल किया वीटेक-वीटेक किया हुए बढ़िया लगार की सरकारी नौकली लग गई है उसके भी मिठाई खिलाना और सरकारी भी ऐसी वैसी नहीं सेंटरल गवर्मेंट की तो हम इस गाओं में आए हैं हम ज़रा बाचीत करते हैं समझते हैं कि अली गड़ की सबसे चर्चित सीटों में से एक बरॉली का हिसाब किताब क्या है क्योंकि हमको अली गड़ में रहने के दौरान लोगों ने बड़ी गुणा गलित समझाई बरॉली की और हमें फिर और यह भी समझाए कि साहब ऐसा नहीं कि आप सिर्चत्री समझ के एक ब्रैकेट में डाल दो हमें जादौन वर्सिस चोहान दोनों का क्या फरक है दोनों की क्या नेतागीरी यह भी बहुत सारी लोगों नलीगर्म समझाए तो फिरासी साल कि सबसे पहले यह बताओ आपने टीका लगवाया कि नहीं यह यह लग गई यह तो अभी दर्द कर रही गया ना में यह लग गई नहीं यह लग गई नहीं लग गई दूसरी भी लगवानी है हां लगेगी लग दान हुए मख़ हुए बनू लगे अच्छा को बनू बोलते हैं हों बन कर देता है उंसे बन यह शद मिल गया हमको बन अच्छा कप ऑ खर वह रकी होती है कि बेचने भर जो आपकी हो बेचा किया रेट पांच भाजार मिल जाए छे हाज़ एजाव ममदी हंचार का जैंक क्ष़्स प्राइवेट हो है अप्पॉ छोग गधिष़ी साल सजडार व्हकू हो च्हों भी बीसो भीचे जाए इलीग समय तो जाद भीकिसरे आप लोग एख बेचता हैं फिर बोलीगा सबस्क्राइब लेगने में पहले जाधा बचत थी यह जाधा बचत फॉट या आप जादा बचत था में बचत तो कहूंना ना पहली में आपकी में रूरा इतनी लाग खा जातु है कोई चीज दिज दियर बिर्ट बिकर लागत कोई चीज ना है रही, और लागत खाए यए तो वोग बचै उती चाइता बते हैं, कोई नोके कशाथ ज्यादा बचे जाए, तो कोह खेती नहाए् है कि खेती छोडी ना जाती, जड़ी कि जाओ कहां तो उल्टी सूर्थी कंदी पड़ते हैं कि कई लोग कहते हैं कि सिचाई के साधन अच्छे हो गए हैं विजली है साधन सिचाई भेगें बिजली के बिलु आबते हैं सब्सक्राइब टूट फारू देखते हैं तो अक्रिसान को कहा है कि बिजली बेखता हुए जाते कि साधन सब्सक्राइब कर अब्सक्राइब काइट हैं साधन अच्छी गंडाइब escuchato तो साधना अइक सब्सक्राइब कर काउन आतर ऑní Note 10 गुखेट में एंऑ यह क्शेटी पंड़ एंधर लगा लगए थी तो तो तुम मह इस्या पीट copy बचा लिए लिए ओके जाकि सरेकारी नोकरी होई गुबहले बचाले यू किता हुते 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 किसान को तुम बढ़िया मत समय किसान तो पर को यह लगा लगा लिपटो पर रोए खेटिया कहा ले जाए फे खेटिया छोड़ देगो तो खाई भी गुना है तुम कि जा बताओ चाचा जैसे जौन जे नई नई सरकार की स्कीमें आती है किसान क्रेडिट कार्ड किसान सम्मान ने पैसा और हमने यूरिया अब आसानी से मिल जा जिस सब चीज़े तुजा से कचू फाइदा भाग नहीं हो यूरिया मिल जातो डीएपी मिल जातो कीमत तो पहले कर जातों हैं थार्ट हो पहले दौह हईज़े सब ऑच आंपन्दै सूले सबिकि रो बताओ कहां लिए जागी हूँ है लोग टेम परे का के यू भीच के इंट कीमत नहीं मिल ले किसान कीमती नहीं मिल ले का करे किसान तो पास पैसा है विए उनु खरी टेक बंदर डाले और जब किसान की निबटिको तो सारी की बाइस भी किरो गयों काई सबी भर्शाल कर सकत पैसा तो गुई कमा सके किसान पैसा नाई खिट और नुकर फसलते कले या धानते कले ले कपास तो नहुए गो किसान तो माप ones वे मिलोंपर हो है का क्रहिए सरकार यह पेट मेरा किसान हम ह duplicac appro किसाना करन 001 01ว3 मा मताहिस एक बैले बढ़ा रही है है और खातन वड़ा और फोगजा न भाड़ा न पर इसा बढ़ा रही है इखाथ पर बढ़ारी, डिजल पर बढ़ारी इवी है बढ़ारी है बैजली है महंगी है मिहांगी है और डिखर या जाब करकीFrom विछ बढ़खी के शले अजय हो शाद को हहते किती महर कड़ एंसांड़ों खेट को एग आज हजारों हो और बिल रारी हना दरही है प्षबिार हम सब्सक्राइब कर दूर्टी ही आप कि बादी नहीं यह सब्सक्राइब हो और टार अधिक टिटों झाई करती में जिले और में वह से अ OUT यहर आई घ्र गानी जाज़ए पैछिले शान वे बेड ठाबी गो ज और यहासा ल Best मौसम की वेखे झाए कि मिल्केस करऻ estratég है उ इस कि और आपके गाऊं में अचेक है खेती से इतर बाते करें तो कुछी तरकी तरकी अधना की टेक है इश vendorsाई it इतने ज्याते तरकी नहीं आब यह अगर स्वेश्त aisle additional the है एक सिंगे से इस पर इस पे इस पे इस पर बोली है इस पर ये स्पर त यह नम आपका क्या राएं इसे डीर नामा यह P सिर्फ उन्होंने कार किया था अपने जमाने में वही समय सड़क चल रही है अज तक उसके आप इतना खुल के बात कर रहे हैं यह जो हमको अली गड़ों में समझाया गया कि वह जादौन हैं वह चोहान हैं सब की अपनी अपनी पॉलिक्स क्या है यह हिसाब किताब हमको समझे पॉलिक्स नहीं है सब अपने उसमें काम में ब्यासते हैं किसाने किसान जो है सारे अपने अपने काम में में ब्यासते हैं किसी कोई पॉलिक्स नहीं है वो पॉलिक्स में किसान जा नहीं पाता है पॉलिक्स वाजीम किसान पॉलिक्स में यह कौन है यह किसान वो है जो जिन तूबल चलाने जाए कि अपनी पॉल्टिक्स देगे यह सी ने हाज अजा क्या रहे है क्या नामें आपकर नमस्कार जोगेश नमस्ते जा है नामस्ते जा बताई क्या रहे थे नो करो स्रकार में का करो है स्राइब फटारेश सत्रेसो दाने बिके पचास के लोगो कर दो परिशा इतनी कीमत रहे गई तो मने तो अपनों घटाय दो घटाय की महगों बिके लो और हमारो पूरो हतुकाल को मड़ो गणारो प्रीश-आम ने कि दहन देगो स्तरेसो बिके लागात वां में लागात कितन कि दूनी आई ड्रूनी आई है का कर देन का के रहए को कि अझार लिति कराविट कि शाराव जाज पनदर बर लो रहे हैं दो सुनी है कि तो महारे घुट अभारे गयो और जब जीते कि कुई ना पूछ पीर का बूगा कि जनेक इन कि मत्टी खरावे या व जपे शवर्ब भीन एन आख्ज़ से 7 बूली आघी टाधि के किसान नहीं किसान गीर विल्व कर अैंने ट्रीम में ज influencer किसान नगी है नहीं नाल गार na 20 फार लिटर के हमारा उचभर हमारे होसमेlor ठील है कें न बचित किसान गार सब क兩ग बुर मेक सबादेब यह लगता है कि जो मंत्री जहां से होंगे जिस गाहों से उसकी तो बड़ी तरक्की होई जाती है कोई तरक्की ना क्या हो यहां पर आते नहीं दल्वीट सिंग हम ढ खोव आमें अब कोई ऐसी पार्टी भी है क्या जो किसानों की सुध लेती हैं सब एसे ही हैं कोई ना झाने किसान वाइटी ना है एक लोडा ब्याव ना करते है तर्ग तगाया करेगो अपाइद ओकरी करेगो तागाया दो करें ब्ले ब्ले ब्याव कर ले खेती बे तो परदा करें ब्याव कर लेके दिखाए हमें कई किसान भावी जाए मिलतों लागतों लग दिया तकुनि और स्टरे सोग बहां धानएगों वहां में भी घा में चार मिजदूर लेगे तो धानए तो मिजदूर लेगे है हजार रुपाय बीगा कटाई पिटाई चार सुरुपाय बीगा लगाई दोई सुरुपीया बीगा पटलेंग तो फिर वामे खात पर रो पता का पिचा कुछान है उत्वा हम मंडी केहूं लेगे केहूं बेगे पंदरे सो हमने बाद मुख करवादी हम दोनों कई तू हमा आ तो कि नहीं मिलो मंडी लेगे पंदर सो भी को जी बताओ का करें किसान मज्या है तीन चरुपार रूट के में कमा अनपर आदिमी वहां पाउलेली हम पहते तो का अनपर नहीं लेके लिए जाओ तो नहीं खाए नहीं जोने तो अब दोनों कोई सवनो और आव एक बास बताओ के सो रप्या लीटर पेटरोल डिले चल लें काकिंगे ट्रेक्टर बारे जो ताइप नहीं लेंगे इता ही तूर ट्रेक्टर आब एब एक किलो मिटर खेते हैं यहांती, घ्टेते निया उठाला हूं और हमने। यह संतके प्रोट यह शुंक का तो का वता रेक जो कि अधिक्त दिख्काते है किसाने की का शुना बचेरों अर टोगन का वतार है आपके गाहों के पर्धान वगेरा ने कुछ दखल नी दिया पर्धान तो बने पर्धान पर्धान पर्धाइक सब्सक्राइक जिसे कुछ निगा ना वो जू कहते हैं तो एक तो सरकारी खरीद में दिक्कत है आपके जो चाचा बच्चे हैं वो क्या काम करते हैं वो भी खेती किसानी में कुछ नौकली गरते हैं है है आपकेती में नौकली ना है थाकन नौकली नहीं वेलो यो फिरकेती में था को धाकरी में धानिकेती में ग्रधाइक बक्साइव मेंन हैं बनाहिकरी नहीं है गव हैं ठाकंड नही नहीं gegen नोक मिन खिर मेरी maior तो आलाइजी खिर में रही समय जब वन बतारत कि लेयं आञिस्के नहीं लिटे हैं कभी जैवीट सिन्ह गरा डलवीट सिंह गिते रहें जी अकारीमा इस सफेल है? मनीशकुर मेर्फ जीते कैं एक गजीते हैं मनीशकुर मेर्फ जीते गए इन उननी सु कि प्रिचंट मेर्फ मानीशक जीते। छीकी कोने वह सोते हिले डियुकंदे। लेठी चाहस से मतने जी जीते हुआ ही, मनन्तिरी तो पिर क्या की करना चाहिए सरकार को जैसे आपने कहा कि नौकरी रखी नहीं है क्या चीज करनी चाहिए फिर क्या से की आदमी खुदी करना पड़ेगा का किंगे कुछ सुझाओ दीजिए सरकार को तो से 70 रपा कट्टा है यूरिया को हैं पेरे पचास के लो अब पैंचारी कि खरंब या दस लूब पालते हुए देने पढ़ेंगे खर्ण परोब आई ये वीस लूब फालते हैं यह है किसाने को बहुत यादा धरा भूशा ना फिर आगे बढ़ेंगे यसे योगी आद्यतनात की साले चार साल से सरकार चल लई है पहले अखले स्यादओ की रही पा तो वैसे माया बती ही, कैसे ही सकता दी सही, इनकी नायत नहीं है, अखलेश जी के, हताई पर अब योगी आज़त नाथ के, पर इतनी नाय है, एक पोत्त के दी बस फिर प्रचुनाय है, बहुत है, सब किसान पी पढ़े है, दराबू जानाय किसान को कोई, याकू जानाय किसा सब्सक्राइब कर आपके, यह जाला दिकन है, हाँ बाइक कौन किसान यूनियन के एकदम हला समचा, किसान यूनियन के नेता आए, उनसे बात करिए, आप है, नेता जी, Çünkü क्या नाम है, नेता जी आपका, मेरा नाम किसना ठाकुर, भारती किसालन भानू जिलाद्य चली, भा तो आप भारती किसान यूनियन भानू के हैं तो भानू आपके राष्टियत्ध्यक्ष का ना है जी जी राष्टियत्ध्यक्ष हमारे आप लोग भी तो धरने पर बैठे थे जी हम चल्ला बॉटर पर बैठे थे 26 तारिक 26 जन्वरी को और सरकार बैक पुट पर आ गई थी सामिल और पूरे माहुल को खराव कर देते हैं दूज खालिस्तानी जंडा लाल के लिए पर जाके फैरा देते हैं उपद्रव करते हैं जवानों को पीटते हैं सरकारी संपत्ति को नुक्सान पहुंचाते हैं वो किसान नहीं है जो जवानों को मारे वो किसान नहीं है वो कि प्रण ले लिया और उसी दिन खतम कर दिया पहले आप लोग भारती किसान यूनिन का हिस्सा थे जी पहले थे जब मेहन सिंग टिकैत थे और हमारे राष्टिय अद्धिस ठागर भानु परताफ सिंग जब प्रदेश उपाद्ध रोते थे उत्तर प्रदेश के और टिकैत तर्षिय जो किसानों के साथ हमीसा तन्मंध भनधन से समर्पन रहते थे ना कुई दलाली ना किसी के साथ मैं अन्याए किवल किसानों के साथ सोफ और बिर दासनी करते थे जो माहूल पलट गया है आज के लाप आकिस ठेकैत को देख रहे हो कि बेपशियों की तरफ से जो फंडिंग हो रही है उससे अपना अंदूलन चला रहे हैं और किसानों की बात तो करते ही नहीं है किसानों की आए दुगनी करनी है किसानों के समर्थन में बोलना है तो किसानायू का गठन करो MSP पर लिखित कानून मनाओ ये तीन क्रिसी कानून बापसी करने से ही किसान की आई दुगनी नहीं होगी ना किसान खुसाल होगा ना उसकी आगे तरक्की होगी केवल किसानों का सूसर्ण हो रहा है और वो होता रहे गए ये तीन क्रिसी कानूनों से कुछ नहीं केवल राजनीती के तोर पे है किसान को हमारा अभी राश्टी अद्रश ठाकुर भानी प्रताफ सिंग का एलान हुआ है तीन अक्टूबर प्रदेश कार्याल है इमिलिया जो फिरोजाबाद में पड़ता है हमारा कालयल है वहां पे 7-8 लाख लोगों को किसानों की भीर जुटाने का हमारा एक मुहिम चल लई है इतनी तो वहां मजफर नगर में नहीं जुटा पाई हमारा पूरा फोकस है कि 7-8 लाख लोग वहां जुटाएंगे उँको जादी बड़ा लक्षिन ले लिया लच हम लेते हैं उसको करके भी दिखाते हैं त्यविलान करेंगे prophets इंत्रन कैंट्रों गठन यहीं होगा कि इसान ड़िय। कानून बनाया जाए और हमारे जो सैनिक सहीद होते हैं उनको पांच करोड़ रुपे का मौज़ा दिया जाए और भी हमारी बहुत मांगे हैं जिनको हम पूरा कराने के लिए वहां बैठेंगे महा पंचायत करेंगे और उसे मुख्यमंत्री आएंगे हां सुनने में और सुत् मुख्यमंत्री का टाइम कोई दो महीने के रिए किलिया नहीं होता है ना एक महीने पहले कि आप करने वाले रख अन्यवान है ना लगी हमारा खांगर को संघ्त है नहीं हमारा कुई राजनेतिक संघ्टन नहीं हारज आचने पर दिस उ आपक्शन नहीं लड़ेंगे नहीं लड़ेंगे थे मैं Orbis रहां काम सवाल भूच्छ नहीं को जवाब दे reflect हमारे किसानों को संगटने किसनृ और नहीं किसानों चैनल करके मेरा जुवराए के खेतिय पंदर सुलभी का खेतिय तो यह आपके गाहों के जो किसान है उन दो किसानों ने बताया कि वह टोकन के लिए तीन महीं प्रिशान रहे आपने इनकी मदद नहीं की सबसे पहले पहुंचते हैं छाएं करशी वी विवागो चैंने सिचाई वी वागो कोई सावी विवागो हमें सुचना मिली कि 15 तारिक का टोकन कटने के बाद में 15 तारिक वाले का नमबन नहीं आ रहा है और वहां पे पांस तारिक का जो टोकन कट रहा है उसका नम्मर आ रहा है हम यहां से गए अपने किसान पददगारियों को लेकर और किसानों को लेकर हमने केंदर प्रभारी को बुलाया हमारे पास पूरे सबुते उनके जो रजिश्टेसन नम्मर होता है वो दिखाए कि यह एक महीने से किसान परेशान है, इसके ग्याहूं क्यों नहीं तुले अभी तक, तो कोई हमें जवाब नहीं दे पाया, ताले में बंद कर दिया, जो उसका काल रहता है, होता है, उसमें जाके बंद कर दिया, हमने, SDM साब को फोन करके बुलवाया, केंद प्रभारी को वहां से हटवाया, जितने किसान यहां हैं, जिनके ग्याहूं भीग रहे हैं, उनके पूरी लिष्ट बनवा के आप मुझे देजिए, मैं जा रहा हूँ, और आपका इनका ग्याहूं कल तुल जाएगा, जितने किसान थे, कल ही सब का ग्याहूं, बीस-बाइस किसान ऐसे थे, कुछ तो ले गए थे, जो सोसन हो रहा था, उनका काफी दूनों से पढ़े थे, कोई सुनवाई नहीं हो रही थी, वो अपने ग्याहूं ले गए, जो फिलहाल में वहां मौजूद थे, और हम वहां गए, जब हमने उनक के दिया, सबरे, रेजिस्टेशन एस्जम साब को दिया, उनके दूसरे ही दिन, गवहाना मंडी में गया हूं सारी तुले, नेता जी, मैंने आपकी सारी बात सुन ली, आपके तमाम दावे भी सुन ली, आपने ये करवाया, वो करवाया, सामने आपके गाहों के दो किसान सब्सक्राइब कर दो किसान है, छे महीने परिशान रहे, सरकारी खरीद नहीं हो पाई, ऐसा नहीं होता ता कभी कब अएसा होता है, भानी आतन Про and PA घ्रस आगहां से कोई दिक्तप हो जिन नेता है ताला लगा देते है पतो ही पता है है इसे सबस्था है किसानों को यह कर लेके बैटे हैं अभी किस चीज का धर्ना था मंत्री जी कहां में बिजली नहीं होता है और हमने 48 गंटे का अल्टीमेट दिया था उसी दिन से बिजली विवस्ता सोद्र गई ताला लगाया था ताला बंदी करके लगते हैं कोई दिक्कत नहीं है अच्छा आपके जाने के बाद में आपके लगा दो आपके लगा दो आपके लगते हैं कोई दिक्कत नहीं है और आपके अलीगण की बरॉली की क्या समस्या है बरॉली की समस्या सडकी है कुछ सडके हैं जो अखडी पड़ी है ठीक नहीं है और हमारा ये कि यहां पीछे बंबाए जो बंबा बोलते हैं चोटा उसमें पानी नहीं आता उसको कही बार लिखत में भी दे दिया है उसका समादान नहीं हुआ अभी तक यह समस्या इसका भी समादान होना चाहिए हाँ जाजा क्या रहे थे बताई क्या नाम है अपका नमस्ते थोड़ा किसा किए उधर बाद बढ़िया हाँ जो नाम बिनोत कुमार जी क्या काम करतें आप महदूरी करता हूं मजदूरी करते हैं बताईए क्या कह रहे थे मैं यह कह रहा है था एक हजार रुपे का सलेंडर हो गया सर एक दो लीटर मट्टी का तेल मिलता था आज गाउं के लिए वी बंद है जो मजदूरी काट पे अब बट्टी का तेल नहीं नहीं मिलता है उवे अपना गरीब यहां धोसे लेकर बादी सुरॉपे कलो हो गई तीन सुरॉपे मदूर का कोई धंडा नहीं है तीन कलो गहों दे दिया द्यो क्लो चावल दे चोसे क्या होता है उजा गाउं के आख और पास कोई भी फैक्टी नहीं है मद्दूर गाउं के 25 परसंट पर जमीन है पिचातर परसंट पर जमीन नहीं है जिनको आप तक कोई पट्टा निमिला है बहुत से लोग ऐसे लोग यहां ऐसे मजूद हैं जिनको कोई गोवर डालने के लिए कहीं भी कोई जगे नहीं जगें नहीं कोई ग्राम समाज की बीज जाने परदहन जाने आपको क्या लगता है इसकी वजय क्या रही बजय यह है कि यहां मद्दू लोगों का दबदभा है मद्दू लोग नहां परिसान होते हैं और उनको रोजगार नहीं है नहीं है और यहां इतने हमारे किसान हैं जिम्मीदारी में 2000 एकर भी गए उसमें जो किसान हैं उनको पंदर पंदर अभी गए 10-10 बीगे 5-5 बीगे खेत हैं उनको अपना गुजारा मुश्कुलते करते हैं उनके बच्चों के लिए वे एमेले हो चाहां MP हो चाहां कोई और भी हो उनके बच्चे परेसान होते हैं यहां कोई अस्पताल की ववस्ता नहीं यहां कोई फैक्टी के ववस्ता नहीं चाहां मेले जड़ी सिंह हो जाओ चाहां जेवी सिंह हो जाओ कोई भी हो जाओ कोई सुगदाने हो पाई गरीब का कोई गुजाराने कोई सबकार एसी भी आइज एतना और जबरस्ती करनक्शन दे दिये गए विजली के जिन पर उन वहोगताओं पर दद्द सजार पंदा पंदा सार बिल का बकाया है और चुके हैं तो गुद्दीन सौरपे की मद्दूरी में जी एस्टी लगा दी गई एक करूर पर जी एस्टी में फैटी बंद हो गई वे लोग बाहर रहने लगे गाउं में आ गए गाउं जोब आदमी कि अधरी मतश्यां में करोैं हो गये आ अफिंडारी करते हैं तो पंते लगी जुए क। हम तोंदार 2,000 कमरा हम पर रहां चिकादे मतचार में खेल्ड़ाय करते हैं पर चाहि किरायाञ दर cheia चेउसरी करते finalmente मता निए बीट लगति ऑर उस सब पर पानों करना को तो हम लोग तो जोटे लोगों का मद्दूर पेट का धंदा छिन लिया है हजार रुपे का शलेंडर कर दिया मद्दूर आज भी बताई ये उसको भरवाएगा एक किसान भरवाएगा पर भुक्तान भुटान अथिकारी क्या करता है। उसमें क्या किया जए जए तो हाँ आप बोली बोली तीन किलो गेहूं दे दिया दो किलो उसने चावल दे दिये उसके संग लगाओ नहीं है उसके संग तेल नहीं है उसके संग मिर्च नहीं है उसके संग मताली नहीं है क्या क्या करेगा कोई बाच्या उसका बीमार हो जाए क तो सब्सक्राइब कर दो जा रोग चलाई सा बढ़ती नहीं करते हैं। यह मेर बहती जी के साथ हुआ है। मेर बहती जी एक्सिजेंट हो गया था। जो लेकर गए थे मेंडीकल में उसको मने कर दिया। क्या बोले कि यह नहीं हो पाएगा। कि प्राइबेट में दाखला कर उसका भर्ती किया तीन लाख रोपे खर्च हुए वह भी फिर भी खतम हुगए तो तीन लाख के कर्जों को पटाएगा कि उसकी मद्दूर को करेगा क्या करेगा जरा हुए दिकरी वाद लिए मकान दुकान को भेकर है तो महंगाई और मेडिक कि विवस्था है दो चीजें आपने बताई कि सिलेंडर के दाम हां कि बिचली के बिल यह बड़ी समस्या है तो सरकार को क्या करना चाहिए जैसे अभी चुनाव है चार चे महीने में आपके लिए सबसे बड़ा मुद्दा क्या रहेगा कराओ का मुद्दा तो यह है जो हमाई के लिए काम करें उसके लिए बोड़ देंगे कोई पार्टी करती है गरीबों के लिए काम है कोई भी नहीं है दद बद लूएंगे तो सब नेता सब कुर्सी पाद एक है और पब्लिक को चानाते हैं आई कॉंग्रेस का हो बीजेपी किसान के बीच मंदूरिक अपने वकत कातना किसान को इंग एक उसकी दिए के लिए जावन चेंक है जो किसान नहीं रहेगा तो जब आई जब द एगा तो मेंदू नहीं रहेगा कि तो क्या new क्या नाम है नमस्ते नवस्ते हरी बभी शर्म जी क्या रोतना चाहते वह भाई साफ न कहा सही बात कह रहा हुं है तो ऊछ देखो पेर अब देखेंगे जानती है की बात बंनते है के तकुना बना ही है अगाहों के रोके साबसे बोट्डाइब लो खेल गवाँ एक पूरा एक रोक में जलते है बेलोकोल एक साथ और वह रोक तै कॉन करता है गाहों का सब आपस भी मिल जोनकर लेंगे के अड़ी देखी एकोन तो भीकास करता है करता अभी कोज व्यकास किसी अभी तब कोई विकास ना है विकास कहां थे करें एक तो तक आठ बार तो ट्रांस फारम फोके तो एलने के और दोनों ट्रॉलन पर यह माले उपके कम ते-कम अपके दाने क्वेटी तो पट्टा ही गई अच्छा अज़े आगे नहीं तो मरेने में ना जिन्देन में पर तीन ऐसे आज़े लिए जिए कर्याई पर चलेंगे करा सबस् comigoर्स अब जो शुर्य तो जबहें देखेंगे क्सी पार्ट इंच्जारा है करा ही पेचलेंगे कर आई प्रॉके हैं पर शब्स सुमें कि अब अबयु नोज़े आ तो जो ट्रांसफारम न चलेंगे तो कहां थे किसान हतिका पानी लगावेगों पानी न मिलेगों तो का होगो पानी तो बड़ा जरूरी एक खेती के लिए और जैसा इन भाईसाब ने कहा कि जब किसान का काम ठीक चलेगा तभी मजदूर को काम मिलेगा अभी आप आये होंगे दर रास्ते में वह सड़क कितनी खराबी हैं कम ते कम रोज 4-6 आदमियत का प आलेस मिनिट की रस्ता है जरा में जब की लेलें सुबह के निकले हैं तो हमने तो कैदी जब की लेलें और वो जब की जगे जटका लग रहे थे हैं जटका तो लगींगे जब रोड इतने टॉप गएं तो आई बे वहां अतरौली की तरफ ठीक है आपकी तरफ यह अतरौल को अब ही तो कल जैसे आज कल याँ प्रदान वंतब्री आ और है लिगाल मैं मुख्य मंतरी अधिसभी सब लोग आ तो सब है रहें वह बता ज्युक्त आउर पानी करेंगे और का करेंगे हम कि अग्यों लोच आएग अ कि नहीं रोट की ले जोड़ पानी करेंगे और का कर dużo भाग भाई आपको क्या नाम है? दुष्ळन्थ तो दुष्षंत क्या गाम करते हो? और जहां वह रह रहा है महापर महां पड़ा है मापर ना कोई प्रस्ता क्वारा ना कूछ पानी बढ़ रहा सकरे है मै बैए ए गाली नंबर चार मेरे नाइभ ऐप सागतार को कि बॉलागै नाली ऑपर पारमात जुद। करीभन साथ अश्ता ना कॉसनता नहीं को इसा तो नहीं कि रहें हैं प्राइब करते हैं क्यों नहीं करते हैं रीजन किया हुआ है जिन क्या विश्वाद की किस वज़े से धबंग गहीं कि नहीं होती है हैं हमको क्या मालिम हम कह दी थी परदानीं बोट मांगने आते तो पूछते नहीं हो जीत के बाद फिर कौन आरा है जीतने बाद फिर कौन आरा है मां बहुत समझ आ रात पात में जा लिकरो बड़ो पैर भेड सने किसी की सरकार में सुनवाई थी आपकी आपकी अपकी घाड़ी ठाड़ी है मां देखना पीछे कैसी हो रही है उस तरफ इस तरफ जो आपकी ठाड़ी है सब कीचल भर गया सब कीचल भर गया सब कीचल नाली ना कुछ सब रस्ता ऐसी है बहुत परिसान होते हैं वापा बारिस पर जाती पानी में कहां लेकर वाला गिड़ते पड़ते आते हैं को अ और सड़क के अलावा क्या मुद्द है बस हमारा हुजा हम अपका नाम इस अदृषी नाम ने लोग नाप सरकारी स्कूल में बेजने को राजी नहीं है जैसे आपने बीका कि हम प्राइवेटे में इसको ने होदे związ है इसा वह पाइवेटे में जाते हैं आपनों कम daher il workspace जहनें हम और जहिए हैं जाते हान पैसे दे रहे हैं उसको सब्सकोपड़ लिययों Centa आरा में तीनी डिए अडिए प्रश्जंत कि definis कि पैसे दे रहे हैं एक sense of ownership है कितनी पैसे देते हैं या प्राइवेट में 200 रुपे महीने दे रहे हैं sense of ownership है जब कि मैं दावे से कह सकता हूँ कि उस private school का जो teacher है वो primary मेरी के मुकाबले कम से एक कॉखम 12vordan में पाता है कि ही सकती सकती से और सरकारी में यह सुविधण नहीं जबकि सर्कारी में सबसे यादा मेरिट वाले लोग भरती होते हैं यहां पर ना तो प्रदान उसकी सुनाइब कर देनल की नल बेकार पड़ा जो आदम मजदूर आदम परेसाने पानी के लें पानी के लें परेसान आदमी का मेरे मैणा इसे अब धाए बैठे दो भानॉसिंग सिंगोर मुणीश कुमार या बता वाई ने चाहते हैं हो अब्सक्त कर दिए को जुँब है केला निकिले के लिए रसTा रहे हैं घूइस्त है मुद्दा की जाते हैं सब एक है जो नहीं बात करें बहुत दिक्कत है बाहर के आदमी आते हैं नहां नहीं तो बाहर के लोग आते हैं तब तो नेता जी लोगों को प्राधमिक्ता से बनाना चीज़ जब इतने दो गाते हैं चेतर के सार यहां पर जी का गाव है यहां पर कोई विकास कारें कोई नहीं हुआ पांच साल में का 15 साल हो गईने बढ़ रहती रहती यहां पर दल्वीर सिंग जन्ता दल से बिधायक रहे इन सोगें में कॉंग्रेस से रहे उन सी दल्व correspondence में मंत्री क्लियां ऩॅंगॹthen से राजनाज सन्ग राम प्रकाश गुकता की सरकार में की पर फिर दो जार बिदायक रहे और 2017 में फिर जीते तब राश्टी लोग दल में ते फिर भाच्पा में आगे मंत्री रहे तो पार्टियां भी तीन-चार हो गई और आपके मुझे ते लगा था कि साब मंत्री जी का गाओं तो अलगी चमकता है नहीं नहीं सर कोई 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 आता ही नहीं देखने भी नहीं आता है कोई नहीं आते हैं जीते के जाते हैं कोई नहीं आते हैं जाम आते हैं बोट मांगने आते हैं जो क्या कहते हैं जो बोट मांगने आते हैं नो कर देंगे वा काम हम कर देंगे वाय कर देंगे फिने केते हैं सर वहां पर हम गई थे एक लगवार है वह से यह कोई विकास कारणी हुआ अज तक एक नाली तक नहीं बहुत है करिशाने तीन सो रुपी में महनती में कोई गुजा रहा नहीं है अब पहले प्री करेक्शन लगाएं लोगे पर उसके बाद कनेक्शन काड़ दिये गए पांच पांच हजार बिल हो गया इनका अब आज तक कोई बिल नहीं आया अब बिल आ रहा है तो इनके कनेक्शन करने टिन दिन काम किया चार देना घर ब्थी नहीं है इसा जोगा बहुत मिकट स्थिति है और विजली का तो इसा बड़ा है सुनने में जो आ रहा है चलिए यह आपने गाऊं की कुछ बात्चीत सुनी इस बात्चीत के बारे में आपको भी सुन ले हैं ना सोशल मीडिया पे सब चीजे हैं पढ़के देखके कि वाट्सेब पे कुछ आ गया भुला neighbor, अने नेता ने ये, अने विपक्ष ने ये। इन सबसे एतर आप इन गाहाँ वालों की बातों को गौर से सुनिएगा इनकी जिन्दगी की दुख तकलीफों को सुनिएगा और फिर जिस किसी भी नेता की आप तावेदारी करते हूं उसके दावों को इनके बरक्स रखके देखेगा शायद आपको कोई जवाब मिले खास तोर पर बिजली को लेकर जो आप सुन रहे हैं ये आप विशमता देखिए कि कनेक्शन लगा अच्छी बात है लेकिन उसके बाद बिल बिजली का रेट है ना और उसको लेके उन्होंने कहा कि साब महंगाई को लेके जो शिकायते हैं दिक्कते हैं तो आदवी परेशान तो है गाओं का जो गरीब है महंगाई से वो इस डेमोक्रेसी में उतने संग्ठित धंग से अपनी बात को एक्स्प्रेस नहीं कर पाता है अलग अलग प्रेशर ग्रूप बनते हैं जो गरीब मजदूर है वो कोई प्रेशर ग्रूप नहीं बनता है के कलेक्टिवली है ना हम सुनते हैं जैसे प्रेशर ग्रॉप फोते थे उनकी यूणिय के मजदूर बिख्रे हुए हैं कुछ मिल लिआता है कुछ नहीं मिल भाता है इन भाइसाबस ने देखे इस डूर मेहरा इस ताहिए से या महँगाई किस तरह σε परिवार को ग्रेस बात कही है और वह इस तरहिए तैके कितनी बड़ी संख्या जिनके पास तो खेती नहीं जमीन का तॉकला है तो किसी भी सरकारी स्कीम का आपको फायदा मिला प्रधानमंतरी आवास या कोई फायदा नहीं इसकी कोई कैसी विवस्ता बने इसको लेके हुक्मरानों को विचार करना चाहिए योगी आदितिनाद सरकार के साड़े चार साल और उस कारकाल का लेखा जो खा उसके पहले भी मुख्यमंत्री रहे मायावती पांच साल अखलेश यादव पांच साल और अब वो दावे कर रहे हैं कि अब आप हमको चुनिये भाजपा कहा रही है कि नहीं हमने काम किया है तो और तमाम सूजकांग दिखते हैं वो एक नंबर ही तो है और वो नंबर इनी सब लोगों से आते हैं तो अगली दफ़ा वो नंबर देखिएगा तो इन चेहरों को भी जरूर याद करिएगा शुक्रिया